हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, RPSC फ़र्स्ट ग्रेड में फ़र्स्ट पेपर के लिए इतिहास की क्लास शुरू की गई थी, जिसमें अपना मुगल वंश चल रहा था। अपनी आठ क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें नब्बे नंबर की क्लास है और आज इसमें अपन पढ़ेंगे मुगल काल का जो प्रशासन था, ठीक है। राजा महाराजा अपन ने पढ़ लिए थे सारे, ठीक है। अब दोस्तों मुगल काल का जो प्रशासन है वो अपन इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और अगर आपने पिछले अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो वो जरूर देखें, ठीक है। प्ले लिस्ट में फोल्डर बना हुआ है तो आप वहां जाके सारे के सारे वीडियो हैं वो देख सकते हैं। फ़र्स्ट ग्रेड इतिहास के नाम से वहाँ पे फोल्डर बना हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको देखो इसमें बताऊंगा मुगलकालीन प्रशासन क्या है, ठीक है। तो देखो मुगलकालीन प्रशासन का प्रारंभ बाबर से माना जाता है, जिसने मुगल वंश की नींव रखते ही राजतत्व राजत्व के सिद्धांत को लागू किया, ठीक है। तो दोस्तों ये मुगलकालीन जो प्रशासन है ये आप सभी को पता है कि भारत में जो मुगल वंश की जो स्थापना है वो बाबर ने की थी। और ये मुगलकालीन प्रशासन है ये भी दोस्तों इसका जो प्रारंभ है ये बाबर से ही माना जाता है, ठीक है। लेकिन प्रशासन की एक निश्चित परंपरा अकबर के काल से प्रारंभ हुई थी, ठीक है। प्रशासन की जो यानी कि मुगल काल में जो प्रशासन था इसकी एक निश्चित परंपरा है वो अकबर के काल में प्रारंभ हुई थी, ये भी आपको इसमें याद रखना है। इतिहासकार हैं जादूनाथ सरकार, ठीक है। जदुनाथ सरकार एक इतिहासकार हैं। उन्होंने अपनी पुस्तक मुगल प्रशासन में मुगलकालीन प्रशासन को फौजी सरकार की संज्ञा दी है। तो परीक्षा में प्रश्न आ सकता है कि मुगल प्रशासन में मुगल कालीन प्रशासन को फौजी सरकार की संज्ञा किसने अपनी पुस्तक में दी थी? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इतिहासकार जदुनाथ सरकार, ठीक है। इतना समझ में आ गया। आगे देखो, क्योंकि जिस प्रकार फौज में छोटा अधिकारी उच्च अधिकारी के अधीन रहता है लेकिन स्वतंत्र रूप से कार्य कर रहा है, ठीक है, वो होता है दोस्तों, ठीक है। और उसी प्रकार दोस्तों मुगलकालीन प्रशासन होता था, ठीक है। तो दोस्तों अब इसमें देखो, सबसे पहले मैं आपको इसमें बादशाह बताता हूँ।
बादशाह में देखो, यह मुगल काल में सबसे ऊपर का अधिकारी होता था। कौन? बादशाह, ठीक है, जिसका निर्णय अंतिम माना जाता था। जैसे अपने सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है, इसका निर्णय है वो अंतिम माना जाता है, ठीक है, वैसे ही बादशाह था, ठीक है, और बादशाह का जो निर्णय है वो अंतिम माना जाता था। दूसरा है इसमें केंद्रीय प्रशासन। केंद्रीय प्रशासन में देखो, बादशाह की सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होती थी जिसमें छह मंत्री होते थे, वकील, प्रधानमंत्री, ये उस समय की बात है, ठीक है, और वर्तमान में ये ऐसे पद हैं। पुराने टाइम में वकील आज का प्रधानमंत्री, उस टाइम का दीवान आज का वित्त मंत्री, उस समय का मोर बख्शी आज का सेनाध्यक्ष, उस समय का खाने सामा आज का राज परिवार की देखरेख करने वाला, उस समय का सदर उस सुदूर, ठीक है, यानी कि दान विभाग का अध्यक्ष, काजी उल कुजात यानी कि न्याय विभाग का अध्यक्ष, ठीक है। तो ये होते थे दोस्तों, इसमें छह मंत्री होते थे, ठीक है। कितने मंत्री होते थे? छह मंत्री होते थे इसमें केंद्रीय प्रशासन में, ठीक है। ये बादशाह की सहायता करने के लिए होते थे। समझ में आ गया इतना? देखो, पहली बार अकबर ने वकील व दीवान के पद का सृजन किया था। पहली बार वकील व दीवान के पद का सृजन किया था, ठीक है। लेकिन शाहजहां के द्वारा दोनों पदों को समाप्त करके वजीर का पद है वो सर्जित किया गया। देखो, अकबर ने तो क्या किया था, वकील और दीवान का पद है वो सर्जित सर्जन किया था, ठीक है। अब देखो, अकबर के बाद में जहांगीर शासक बनता और जहांगीर के बाद में शाहजहां, ठीक है। तो शाहजहां ने क्या किया, इन दोनों पदों को समाप्त करके एक नया पद बना दिया जिसका नाम था वजीर, ठीक है। और दोनों पदों की जो शक्तियां हैं वो वजीर को दे दी, यानी कि पहले दो व्यक्ति थे, उन दोनों की शक्ति अब एक व्यक्ति को दे दी, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब देखो दोस्तों, मीर बख्शी यह सेना का अध्यक्ष होता था जो सेना में अनुशासन स्थापित करना, नए सैनिकों की नियुक्ति करना तथा वेतन बांटने का कार्य करता था। कौन? मीर बख्शी। समझ में आ गया, ये सेना का अध्यक्ष होता था, ठीक है। इतिहासकारों ने इसे पे मास्टर जनरल कहा है। इतिहासकारों ने इसे पे मास्टर जनरल कहा है, ठीक है, याद रखना।
अगला है खाने सामा, ठीक है, अगला है खाने सामा। यह बादशाह व उसके परिवार की आवश्यक वस्तुओं की व्यवस्था करता था, ठीक है। तो ये होता था इसमें कौन? खाने सामा। समझ में आ गया? जो यानी कि खाने से आपको याद रखना है कि उसके परिवार की आवश्यक वस्तुओं की व्यवस्था करता था, लेकिन उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी भी खाने सामा को ही दी जाती थी, ठीक है। याद रखना खाने सामा कौन था। देखो काजी उल कुजात, तो काजी उल कुजात है, इसको दोस्तों काजी ए ममालिक भी कहा जाता था, जो न्यायाधीशों की नियुक्ति करने का कार्य करता था। काजी का मतलब क्या होता था दोस्तों? न्यायाधीश, ठीक है। और न्यायाधीश से आपको याद रखना है कि ये न्यायाधीशों की नियुक्ति करने का कार्य करता था, ठीक है। अब देखो अन्य अधिकारी कौन-कौन थे इसमें। मीरे आतिश जो तोपखाने का अध्यक्ष होता था, मीरे बहर जो गुप्तचर विभाग का अध्यक्ष होता था, ठीक है। अब दोस्तों दूसरा है इसमें प्रांतीय प्रशासन। प्रांतीय प्रशासन में देखो मुगल बादशाह अकबर ने पहली बार 1580 ईस्वी में अपने साम्राज्य को 12 प्रांतों में बांटा और प्रांतों को सूबा कहा जाता था, ठीक है। दोस्तों मुगल काल में प्रांतों को सूबा कहा जाता था। किसको कहा जाता था सूबा? प्रांतों को कहा जाता था, ठीक है। और 1580 में ईस्वी में अपने साम्राज्य को 12 प्रांतों में बांटा था किसने? अकबर ने। देखो अकबर ने दक्षिणी भारत अभियान के दौरान तीन प्रांत और जीत लिए थे। कौन-कौन से? तो खानदेश, अहमदनगर और बरार, ठीक है। अहमदनगर को आधा जीता था, ठीक है। तो 12 प्रांत तो वो और तीन प्रांत ये, तो टोटल कितने प्रांत हो गए? 15 प्रांत, ठीक है। शाहजहां द्वारा चार नए प्रांतों का गठन किया गया और प्रांतों की संख्या है वो उन्नीस हो गई, ठीक है। उड़ीसा, सिंध, कश्मीर, बीदर, ठीक है। तो ये चार प्रांत जीते थे किसने? शाहजहां ने, ठीक है। इन चार प्रांतों का गठन किया था। तो पंद्रह प्लस चार कितने हो गए? उन्नीस प्रांत हो गए, ठीक है। अहमदनगर का आधा भाग जो बीदर था उसको भी जीत लिया, ठीक है। आगे देखो औरंगजेब ने दक्षिण भारत के अभियान के दौरान बीजापुर व गोलकुंडा नामक प्रांत और जीत लिए, तब प्रांतों की संख्या 21 हो गई। यानी कि औरंगजेब ने दक्षिणी भारत अभियान के दौरान बीजापुर और गोलकुंडा नामक दो प्रांत और जीत लिए, ठीक है। तो देखो उन्नीस और दो कितने हो गए?
इक्कीस, ठीक है, इक्कीस प्रांत है हो गए थे मुगल काल में, ठीक है। आगे देखो, अकबर ने प्रांतों की शासन व्यवस्था का संचाल, शासन व्यवस्था को संचालित करने के लिए दो अधिकारियों की नियुक्ति की। पहला है सूबेदार, दूसरा है दीवान, ठीक है। अकबर ने प्रांतों की शासन व्यवस्था को संचालित करने के लिए दो अधिकारियों की नियुक्ति की, पहला सूबेदार, दूसरा दीवान, ठीक है। देखो, सूबेदार प्रांतों में अनुशासन स्थापित करने व न्याय का कार्य करता था, कौन? सूबेदार, ठीक है। दीवान, तो दीवान भू राजस्व एकत्रित करने का कार्य करता था, कौन? दीवान, याद रखना, ठीक है। देखो, अकबर ने प्रांतों में तीन अन्य अधिकारी नियुक्त किए थे, कौन कौन से? तो सदर यानी कि दान विभाग का अध्यक्ष होता था, बख्शी तो ये सेना अध्यक्ष होता था, काजी उल कुजात यानी कि न्याय विभाग का अध्यक्ष, ठीक है। ये तीन अन्य अधिकारी नियुक्त किए थे प्रांतों के अंदर, ठीक है। आगे देखो, औरंगजेब ने प्रांतों में मुहतसिब नामक अधिकारी की नियुक्ति की, जिसके कार्य निम्न थे, ठीक है। मुहतसिब नामक अधिकारी की नियुक्ति की थी किसने? तो वो की थी दोस्तों औरंगजेब ने प्रांतों में, ठीक है। और उसके कार्य क्या थे? मुस्लिम लोगों के आचरण की जांच करना, नापतोल के बांटों की जांच करना। औरंगजेब ने इसे मंदिर तोड़ने का कार्य भी दिया था, ठीक है। तो ये तीन कार्य दिए थे किसको? मुहतसिब को, ठीक है, याद रखना है। ये इस ये अधिकारी है मुहतसिब, ठीक है। आगे देखो, जिले का प्रशासन, ठीक है। जिले के प्रशासन में देखो दोस्तों, प्रांतीय प्रशासन को जिले में विभाजित किया गया, जिसको मुगल काल में सरकार के नाम से जानते थे, ठीक है। देखो, जिले के प्रशासन की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो प्रांतीय प्रशासन को जिले में विभाजित किया गया, जिसको मुगल काल में सरकार के नाम से जानते थे, ठीक है। यानी कि पहले जिले को क्या कहा जाता था? सरकार कहा जाता था दोस्तों, ठीक है, मुगल काल में। यहाँ का शासन दो अधिकारी देखते थे, एक फौजदार और दूसरा अमल गुजा, ठीक है। दो इसमें अधिकारी देखते थे यहाँ का प्रशासन, यानी कि जिले का प्रशासन, फौजदार और अमल गुजार, ठीक है, अमल गुजार।
गुजार है, ठीक है, अमल गुजार, याद रखना। देखो फौजदार का कार्य क्या था? यह शांति व्यवस्था स्थापित करने का कार्य करता था और अमल गुजार है ये भू राजस्व एकत्रित करने का कार्य करता था, ठीक है, याद रखना। पांचवा है इसमें वो है परगने का प्रशासन। परगने का प्रशासन मतलब जिला प्रशासन को मुगल काल में परगनों में बांटा गया, जिनको मुगल काल में महाल के नाम से जाना जाता था, ठीक है, जिनको मुगल काल में महाल के नाम से जाना जाता था। देखो परगने का शासन पांच अधिकारी देखते थे। परगने का जो शासन है वो पांच अधिकारी देखते थे। पहला है सिकदार, यानी कि शांति व्यवस्था का कार्य करता था। कौन? सिकदार। अमील, अमील है ये दोस्तों भू राजस्व एकत्रित करने का कार्य करता था, जिसका सहयोगी अधिकारी अमीन कहलाता था, ठीक है, जिसका सहयोगी अधिकारी है वो अमीन कहलाता था, ठीक है। देखो शाहजहां ने अमीन को मंत्री का दर्जा दिया था। शाहजहां ने अमीन को मंत्री का दर्जा दिया था। दोस्तों एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो प्रशासन है, प्रशासन का जो टॉपिक है ये दोस्तों आप लिख लिख के याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है। बाकी और तो चल जाता, लेकिन ये वाला टॉपिक है ये आपको लिख लिख के याद करना पड़ेगा, क्योंकि इसके नाम हैं वो थोड़े अलग हैं, ठीक है। तीसरा है इसमें खजांची, मतलब यह राजकोष का अधिकारी होता था। कौन? खजांची, ठीक है। और पांचवा इसमें अधिकारी होता था वो है बीतची या फोतेदार। ये दो होते थे, एक फारसी का लिपिक और एक हिंदी का लिपिक, ठीक है, ये आपको याद रखना है। पांचवा इसमें प्रशासन है वो है गांवों का प्रशासन, यानी कि गांव का प्रशासन की बात करें तो यह मुगल काल में सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई होती थी। कौन सा? गांव, ठीक है, जहां गांव को मौजा कहा जाता था। अपन क्या कहते हैं मौजा? मौजा किसको कहते हैं? तो जुराब को, ठीक है। तो दोस्तों पहले मौजा कहते थे गांव को मुगल काल में, ठीक है। यहाँ का शासन है, यानी कि गांव का जो शासन है ये दो अधिकारी देखते थे, कौन कौन से? तो वो है मुकद्दम और पटवारी, ठीक है। तो दोस्तों मुकद्दम है वो शांति व्यवस्था का कार्य करता था और पटवारी है वो भू राजस्व एकत्रित करने का कार्य करता था, ठीक है। ये दो अधिकारी देखते थे गांव का प्रशासन।
देखो, औरंगजेब ने परगने में कानूनगो नामक अर्ध सरकारी अधिकारी नियुक्त किया था जो भू राजस्व का ब्यौरा रखता था। ठीक है, कौन सा? तो कानूनगो नामक एक अर्ध सरकारी अधिकारी रखता था। कौन? औरंगजेब। ठीक है, तो दोस्तों ये मुगल प्रशासन था। ठीक है, और भी अभी एक दो क्लास और लगेगी इस प्रशासन के अंदर। ठीक है, तो जिसमें मैंने आपको आज गांव का, परगने में इनके इनका बताया है। ठीक है, तो ये नाम है, ये आपको याद रखने हैं क्योंकि इन नामों के अंदर से ही प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये हो गई आज की अपनी class complete. Aaradhya RAS academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। पिछली क्लास नहीं देखी है तो वो ज़रूर देख लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।